नमस्कार स्टूडेंट्स, NishantSir Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज का टॉपिक है केमिस्ट्री, और केमिस्ट्री में हम लोग पढ़ने वाले हैं अम्ल, क्षार और लवण, और इसे इंग्लिश में बोला जाता है acid, base and minerals. तो आज जो ये टॉपिक हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं और रेलवे एग्जाम के हिसाब से ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं और अच्छे से हम लोग इसको कवर करने वाले हैं। आप लोग इसे अच्छे से देखते चले, कॉपी निकाल लीजिए और एक अच्छा सा आपका नोट्स तैयार हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए, तो सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं अम्ल के बारे में। अम्ल क्या होता है, इसके गुण क्या होते हैं और क्या-क्या चीज मुझे याद रखना है जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि अम्ल का परिभाषा बताया गया है, वैसे पदार्थ जो जल में घुलकर हाइड्रोजन आयन देते हैं उन्हें ही हम लोग अम्ल कहते हैं। ठीक है, अभी सेकंड में मैंने क्या लिखा हुआ है कि सभी अम्लों में हाइड्रोजन होता है। यह सवाल भी कई बार आया हुआ है कि ऐसा कौन सा तत्व होता है जो सभी अम्लों में पाया जाता है, तो इसका नाम है हाइड्रोजन। एक भी ऐसा अम्ल नहीं है जहां पर हाइड्रोजन नहीं होता है। दूसरी एक बात होती है कि ऐसा भी हो सकता है कि सभी अम्लों में जो हमारा शुरुआत होता है वो जनरली हाइड्रोजन से होता है, बस इसका एक एक्सेप्शन जो है, एक ही एक्सेप्शन है जो हम लोगों को दिखाई पड़ेगा, वो है एसिटिक एसिड यानी एसिटिक अम्ल। बस बाकी में क्या होते हैं, बाकी में सभी जो है उसमें हाइड्रोजन से शुरू होता है। बाकी में हम लोग जो है हाइड्रोजन शुरू करते हैं, बस, बस एक एसिटिक अम्ल है जिसमें क्या होता है वो आ, कार्बन से शुरू होता है। तो I hope कि ये समझ में आया होगा। इसमें यदि आप लोग देख पा रहे हैं तो बाकी मैंने एग्जाम्पल्स लिया हुआ है सल्फ्यूरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल। जैसा कि आप देख पा रहे हैं सभी के शुरुआत में हाइड्रोजन लगा हुआ है, यहाँ पे भी हाइड्रोजन है, यहाँ पे भी हाइड्रोजन है और यहाँ पे भी हाइड्रोजन है। बस इसमें एक एक्सेप्शन होता है जिसको हम लोग एसिटिक अम्ल बोलते हैं। इसका जो सूत्र होता है C H three C double O H होता है। बस इस वाले में कार्बन से शुरू होता है, अदरवाइज सारे अम्ल में जितने भी होते हैं वो हाइड्रोजन से ही शुरू होते हैं। अब रह गया इसके कुछ गुण को देखा जाए। अम्ल जो होता है वो स्वाद में खट्टे होते हैं, यानी जिसका टेस्ट जो होगा खट्टा यानी सॉर टेस्ट जो होगा वो सभी अम्ल की श्रेणी में आ जाएंगे।
तीसरा हो गया लिटमस परीक्षण। लिटमस पत्र कौन से कलर से कौन से कलर में बदल जाता है? तो प्रश्न ऐसे भी एग्जाम में कई बार आए हुए हैं। अम्ल जो होता है वो नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। लिटमस पत्र एक तरह का पत्र होता है जो परीक्षण करने के लिए प्रयोग होता है, और जब नीले कलर से लाल कलर में कन्वर्ट हो जाइए तो समझेंगे ये हमारा अम्ल है। चौथा और सबसे इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, अम्ल का पीएच मान जो होता है हमेशा सात से कम होता है, ठीक है ना। मतलब यदि मैं एक संख्या रेखा के आधार पर बताऊं तो यहां वाला हो गया सात, सात से जो इधर आएंगे वो कम कहे जाएंगे, यानी इधर वाले जो हो जाएंगे वो अम्ल हो जाएंगे, और सात से जो इधर वाले होते हैं वो हमारे क्षार हो जाते हैं। तो ये हो गया आपके अम्ल के बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन। ऐसे तो और भी सारी प्रॉपर्टीज होती है, लेकिन एग्जाम में अक्सर इन्हीं में से कुछ ना कुछ आपके प्रश्न आते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं क्षार के प्रॉपर्टीज क्या-क्या होते हैं। चलिए, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं क्षार का परिभाषा लिखा हुआ है, वैसे सभी पदार्थ जो जल में घुलकर हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं। हाइड्रोक्साइड आयन को कैसे लिखा जाता है? OH ऊपर में माइनस, इसमें नेगेटिव आयन होते हैं यानी नेगेटिव चार्ज्ड होता है। एग्जाम्पल की बात करें तो NaOH, इसे क्या कहते हैं? सोडियम हाइड्रोक्साइड। देख पा रहे होंगे सभी क्षार में OH होना जरूरी है। उसी तरह से पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जिसका सूत्र होता है KOH। इसी तरह से बहुत सारे क्षार होते हैं और सभी क्षार में OH होना बहुत जरूरी है। दूसरा हो गया इसका गुण, क्षार जो होता है वो स्वाद में कड़वा होता है। यहां लोग करेक्शन कर लेंगे, ये खट्टा नहीं होगा, ये क्षार जो होता है वो स्वाद में कड़वा होता है, या आप बोल सकते हो नमकीन भी हो सकता है, ठीक है। तो जनरली ये क्षार जो होता है स्वाद में कड़वा होता है। अब लिटमस परीक्षण जस्ट ये अम्ल का उल्टा होता है। क्षार क्या होता है? लिटमस पत्र में जो लाल कलर के होते हैं उसे नीले कलर में कन्वर्ट कर देता है, यानी नीला कलर में बदल देता है। और इसका पीएच प्रॉपर्टी क्या है, पीएच मान क्या है, क्षार का जितने भी क्षार होते हैं यानी बेसेस होते हैं सबका मान जो होता है सात से अधिक होता है, जैसा कि मैंने पिछले बार भी बताया था, यानी ये सात से अधिक होता है। तो ये सबसे पहले चार जो आप देख पा रहे हैं ये किसी अम्ल और क्षार के बीच का बहुत ही इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। सभी सवाल लगभग यहीं से कवर होते हैं। तो ये हो गया सबसे पहले अम्ल क्या होता है, क्षार क्या होता है। अब चलते हैं आगे की ओर। इसके बाद जैसा कि आप देख पा रहे हैं उदासीनीकरण, इसे इंग्लिश में क्या बोलेंगे, न्यूट्रलाइजेशन। अब न्यूट्रलाइजेशन क्या हो गया, तो इसके लिए मैंने एक जस्ट छोटा सा समीकरण लिखा हुआ है, इसी प्रक्रिया को न्यूट्रलाइजेशन कहते हैं।
यानी परिभाषा में बोल के सुनाता हूं, यदि अम्ल और क्षार को आपस में मिलाया जाए तो लवण और जल का निर्माण होता है। इसी अभिक्रिया को, इसी अभि प्रक्रिया को उदासीनीकरण कहते हैं। इंग्लिश में कुछ ऐसा हो जाएगा, when acid is mixed with base then it produces minerals and water and this reaction is called neutralization. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो अम्ल जैसा कि आपने अभी पढ़ा, क्षार जैसा कि पढ़ा, ये दोनों जब मिला देते हैं ना तो लवण और जल का निर्माण होता है। ये जो समीकरण आप देख पा रहे हैं ये अपने जिंदगी से जुड़ा हुआ भी समीकरण है, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि देखिए अम्ल से एक शब्द बनता है अम्लता। ये बस हमारे इंफॉर्मेशन के लिए छोटा सा चीज मैं बताता हूं। अम्लता यानी एसिडिटी, एसिडिटी यानी किसी भी व्यक्ति को जब एसिडिटी होता है यानी अम्लता होता है तो यानी उसके शरीर में जरूरत से ज्यादा अम्ल बन रहा है, यानी हमारे गैस, हमारे शरीर में गैस का निर्माण हो रहा है, उसी से व्यक्ति को अनईजी फॉर्म होता है। इसीलिए हम लोग क्या कहते हैं, या तो इनो ले लेते हैं या नहीं तो कुछ दूसरा चीज प्रयोग करते हैं। अब ये इनो क्यों प्रयोग करते हैं तो सोच के जरा देखिए, हमारे शरीर में अम्ल बहुत ज्यादा बन रहा है और इनो जो है उसके ऊपर क्षार के जैसा काम करता है। ये दोनों जब आपस में मिल जाते हैं तो देखिए पानी बन जाता है, और पानी बनने से क्या होगा, जितने भी एसिड है वो इजीली शरीर में बैठ जाएंगे, यानी ऊपर की ओर नहीं आएगा और बहुत रिलैक्स महसूस होगा आपको। तो ये समीकरण अपने लाइफ से जुड़ा हुआ था, तो मुझे लगा आपसे कुछ नॉलेज शेयर किया जाए। तो ये हो गया अम्लीयता या क्षारीयता किस तरह से प्रयोग किए जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे की ओर। चलिए इसके बाद सबसे जरूरी टॉपिक जो है वो है बफर विलयन। यहां से कई बार सवाल आ चुके हैं। देखिए सबसे पहला चीज बफर विलयन क्या होता है। तो बफर विलयन का परिभाषा मैंने कुछ इस तरह से लिखा हुआ है कि एक ऐसा विलयन जिस पर अम्ल या क्षार का कुछ मात्रा डालने से उसके पीएच मान में परिवर्तन नहीं होता है, राइट। ये अगर देखिएगा तो एक अच्छी भाषा में लिखा गया परिभाषा है, यानी किताबों की भाषा में ऐसा ही परिभाषा लिखा हुआ मिलेगा। इसी को मैंने थोड़ा से सामान्य भाषा में कन्वर्ट किया है जो सभी बच्चे इजीली समझ सकते हैं। तो ध्यान से इसे देखिए क्या लिखा हुआ है। सामान्य भाषा में अम्ल डालने पर, यानी किसी भी विलयन में, मान के चलिए कोई भी विलयन मैंने ले लिया, उसमें क्या होगा, खट्टा नहीं होगा, या क्षार डालने पर वो नमकीन या कड़वा नहीं होगा, यानी अम्ल का टेस्ट नहीं आएगा और क्षार का टेस्ट नहीं आएगा। पहले इसका मतलब समझते हैं। मान के चलिए हमारे पास एक ग्लास है, ठीक है, और इस ग्लास में पानी भरा हुआ है, ठीक है ना।
मैंने क्या किया, एक नींबू लिया और नींबू का पांच छह बूंद इसमें डाल दिया और अब आप सोचिए क्या ये पानी पहले के जैसा रहा? नहीं, ये पानी खट्टा हो चुका है, यानी क्या हो गया, इसका प्रकृति यानी इसका गुण बदल गया। तो देखिए परिभाषा मैंने क्या लिखा है बफर विलयन का, सामान्य भाषा में अम्ल डालने पर यह खट्टा नहीं होगा और क्षार डालने पर नमकीन या कड़वा नहीं होगा। यही प्रोफेशनल भाषा में ऊपर में लिखा गया है कि इसके पीएच मान में बदलता नहीं है, यानी पीएच जितना है उतना ही होता है, यानी हमारा पानी बिल्कुल बफर विलयन नहीं हो सकता क्योंकि इसने तो अपनी प्रकृति बदल दी। उसी तरह से आप ऐसा सोचिए कि वापस एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, मैंने पानी ले लिया बहुत सारा या एक गिलास में, उसमें मैंने नमक मिला दिया, तो क्या पानी का टेस्ट बदल गया? जी हाँ, पानी का टेस्ट बदल गया, यानी जैसे ही बदला इसका मतलब ये भी बफर विलयन नहीं है। अब आते हैं अपने एग्जाम्पल के तौर पे, तो एग्जाम्पल पे दो चीज जरूर याद रखिएगा, पहला है मानव रक्त और दूसरा है एसिटिक अम्ल। और भी बहुत सारे आते हैं, इनमें से सबसे जरूरी है मानव रक्त यानी हमारा ह्यूमन ब्लड। ये क्यों होता है तो जरा सोच के देखते हैं। हम लोग दिनचर्या में बहुत सारे चीजों को खाते हैं, खट्टे पदार्थ खाते हैं, नींबू खाते हैं, संतरा खाते हैं, इमली खाते हैं, बहुत सारे ऐसे पदार्थ हैं, हम लोग नमक भी खाते हैं, बहुत सारे ऐसे हैं, कोल्ड ड्रिंक्स भी पीते हैं। लेकिन जरा ऐसा सोच के देखिए, क्या हम लोग का जब खट्टा खाते हैं, बहुत सारा मैंने शरबत पी लिया नींबू का, क्या हमारा ब्लड खट्टा हो जाता है? बिल्कुल नहीं होता है, जैसा है वैसा ही रहता है ना। यदि आपने बहुत सारा कोल्ड ड्रिंक्स पी लिया तो क्या हमारा टेस्ट चेंज हो गया? नहीं, वो वैसे ही रहा। इसलिए मानव रक्त जो है ना, एक बफर विलयन के जैसा काम करता है और इसीलिए इसे इस श्रेणी में रखा गया है। I hope कि आपको समझ में आया होगा कि बफर विलयन क्या होता है। तो यानी छोटा-छोटा यदि हम एक्सपेरिमेंट करके देखें तो मुझे पता चल जाएगा कौन सा बफर विलयन है और कौन सा बफर विलयन नहीं है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा और आपके लिए मैंने एक एग्जाम्पल एक्स्ट्रा लिखा है, आप इसे भी जरूर याद कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ। चलिए अब सबसे जरूरी चीज पीएच क्या होता है। ये अक्सर मैंने लोगों को देखा है कि इसके बारे में ज्यादा डिटेल इंफॉर्मेशन नहीं रखते हैं, तो आज आपको अच्छे से ही बताया जाएगा पीएच बेसिकली क्या होता है। यदि किताबी भाषा की बात करें तो सबसे पहले बहुत सारे किताबों में ये सेकंड वाला डेफिनेशन मिल जाएगा, तो पहले इसे पढ़ते हैं, पीएच क्या होता है। देखिए मैंने क्या लिखा है, हाइड्रोजन आयन के सांद्रण के व्युत्क्रम के लघु गणक को पीएच कहते हैं। बहुत ही शुद्ध हिंदी का इस्तेमाल हुआ इसमें, यानी यदि इसे इंग्लिश में कहा जाए तो कुछ ऐसा होगा कि हाइड्रोजन आयन के सांद्रण यानी कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयन, व्युत्क्रम का इंग्लिश हो गया रेसिप्रोकल, और लघु गणक जो है काफी शुद्ध हिंदी है, इसे इंग्लिश में लॉग कहा जाता है, यानी लॉगरिथम। ठीक है, तो यानी हो गया हाइड्रोजन आयन का जो कंसंट्रेशन होता है इसका ऑपोजिट का लॉग को ही हम लोग पीएच कहते हैं। ये जो परिभाषा है ना, ये मैथमेटिक्स का परिभाषा है। ये परिभाषा से आंकिक प्रश्न बनेंगे, लेकिन पीएच क्या होता है वो समझ में नहीं आएगा। जो समझ में आने वाला परिभाषा है इसके जस्ट ऊपर लिखा हुआ ये हमें बताता है कि एक्चुअली पीएच क्या होता है। तो आइए पढ़ते हैं और देखते हैं क्या होता है। किसी घोल या विलयन की अम्लीयता या क्षारीयता को बताने का एक पैमाना जो है ना वो पीएच होता है। यानी पीएच एक ऐसा मेजरमेंट है, एक ऐसा पैमाना है, या बोल सकते हो कि नापने का चीज है, जो मुझे बताता है कि कोई भी विलयन या कोई भी घोल अम्ल है या उसमें क्षार है, यानी वो अम्ल के गुण को रिप्रेजेंट करता है या क्षार के गुण को रिप्रेजेंट करता है। बस यही हमारा पीएच है। यही अच्छा और सटीक परिभाषा है जो समझने के अर्थ में प्रयोग हो सकता है। ये जो दूसरा वाला है ना, ये दूसरा वाला से बस मुझे मैथ बनाने के काम आएगा। अब दूसरे वाले में मुझे आपके साथ एक डिस्कशन और करना है। यदि इस वाले परिभाषा को देखा जाए तो इसका मतलब ऐसा हुआ कि पीएच ऐसा होता है कि हाइड्रोजन आयन के सांद्रण का व्युत्क्रम, तो हाइड्रोजन आयन के सांद्रण को ऐसे लिखा जाता है जो मैंने सबसे शुरू में बताया है ना। अब इसका व्युत्क्रम मतलब होता है उल्टा, तो उल्टा यानी तो ऐसा हो जाएगा विथ मैथमेटिक्स। अब बोला है इसके व्युत्क्रम के लघुगणक, लघुगणक का तो मतलब मैंने लॉग बताया। एक्चुअली इसका परिभाषा के आधार पे ये ऐसा निकलेगा, लेकिन जरा सोचकर तो देखिए कि परिभाषा के आधार पे तो ऐसा हुआ, लेकिन मैंने लिखा है कुछ इस तरह से, किताबों में भी यही मिलता है। रहा बात ये कहाँ से आया, तो आइए इसका रीजन बताते हैं। यहाँ पे लिखा गया है लॉग। मैथ के अनुसार क्या होता है कि यदि इस वाले नंबर को ऊपर ले जाइए तो पावर जो होता है वो इंटरचेंज हो जाता है, यानी प्लस का माइनस और माइनस का प्लस। तो यहाँ पे कुछ पावर नहीं है तो मैंने बाय डिफॉल्ट वन माना, क्या है प्लस है, प्लस ऊपर जाके क्या होता है माइनस। और लॉग का कंसेप्ट छोटा सा एक ऐसा कंसेप्ट है कि लॉग में जो भी पावर्स लगे रहते हैं उसे हमेशा पहले की ओर लिख देना होता है। तो यहाँ पावर कितना हो गया माइनस एक, तो माइनस एक लिख देते हैं, यहाँ पे हो गया लॉग ऑफ एच प्लस, है ना।
अब इसे यदि माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो यही हमारा मान आ जाएगा। तो ये मैंने लोगों को बताया कि इसका मतलब जो फॉर्मूला दिया रहता है वो कैसे प्रयोग होता है वो मैंने आपको बताया और ये कहाँ से आता है। I hope कि समझ में आ गया होगा। तो मैंने इसका मैथमेटिकल फॉर्मूला भी समझा, मतलब भी समझा और जनरल लाइफ में पीएच का मतलब क्या होता है उसका भी परिभाषा हम लोग समझ चुके हैं। तो I hope कि पीएच का अर्थ क्या होता है सभी बच्चे को समझ में आ गया होगा। इसमें और एक चीज याद रखना है कि लॉग टेन का मान जो होता है ना वो हमारा एक होता है, ठीक है, लॉग दस का मान एक होता है। चलिए बढ़ते हैं आगे की ओर। चलिए तो पीएच पर आधारित एक मैं आपको बताता हूं आंकिक प्रश्न कैसे बनेगा, ध्यान से सुनिएगा किस तरह से सॉल्व हो जाएगा। तो मैंने एक प्रश्न लिखा हुआ है, यदि किसी विलयन में हाइड्रोजन आयन के सांद्रण का मान 0.001 है तो इसका पीएच ज्ञात करें। देखिए यदि मैं पीएच पर आधारित आंकिक प्रश्न की बात करूं तो बहुत सारे वेरिएशंस मिलेंगे, लेकिन अपने एग्जाम के लिए जो जरूरी है वो कुछ इसी प्रकार का जरूरी है, इसलिए मैंने यही वाला सवाल आपके लिए लिया गया लिया है। तो चलिए देखते हैं, इसमें मैं दो तरह से बताता हूं, एक मेथड वन और एक इसी का शॉर्टकट, ठीक है। तो मेथड टू बाद में चर्चा करते हैं। सबसे पहले ध्यान से देखिए, पीएच का मतलब होता है ऐसा माइनस लॉग एच प्लस, ये जो मैंने पिछले बार सूत्र बताया था, तो यहाँ पे हो गया माइनस लॉग और 0.001, क्योंकि हाइड्रोजन आयन का सांद्रण तो इतना ही दिया है ना। इसे सॉल्व कैसे करेंगे तो आइए बताते हैं। माइनस लॉग, इसे मैं क्या करता हूं पॉइंट हटा देता हूं तो आ जाएगा 1000। चलिए इधर मैं सॉल्व करता हूं, फिर मेथड नंबर टू करेंगे। इसके बाद यदि करते हैं तो माइनस लॉग, अब इसे ध्यान से देखिए, क्या हम लोग 10 टू द पावर थ्री लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, 10 का क्यूब 1000 होता है। एकदम आराम से चलते हैं, पेशेंस से देखिए मैथ बनेगा। इसे यदि ऊपर ले जाते हैं तो क्या हो जाएगा, 10 टू the power minus three, है ना। अब मैंने क्या सिखाया कि लॉग में जो पावर्स होते हैं उसे हमेशा पहले ले आइए, तो ये माइनस ऊपर में माइनस थ्री लॉग टेन, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो गया तो प्लस थ्री लॉग टेन का वैल्यू जैसा कि मैंने बोला वन, सो आंसर is three, है ना, एकदम आसान। तो इस वाले को मैंने इसलिए बोला, ये जो फॉर्मूला या परिभाषा किताबों में दिया रहता है इससे आंकिक प्रश्न बनेंगे, इससे पीएच का अर्थ उतना अच्छा नहीं समझ में आता है जितना अच्छा हमारा पहला वाला परिभाषा था। तो I hope कि ये आंकिक प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से सॉल्व हुआ। अब रह गया कि इसका मेथड नंबर टू क्या है, मेंटली बन जाएगा। मेंटली मैंने देखो और उत्तर बता दो। देखिए सबसे पहले जो मेथड टू मैं बता रहा हूं वो कब प्रयोग करें, जब इसी तरह का सवाल हो, पॉइंट के बाद बहुत सारे जीरोज लिखे हो बट आखिरी में वन होना चाहिए तभी प्रयोग करेंगे। तो अगर ऐसा सवाल आता है, फॉर एग्जाम्पल मेरे को अगले बार एक सवाल आया ऐसा, अब इसका मुझे पीएच बताना है, कैसे करेंगे, कोई टेंशन नहीं लेंगे, पॉइंट के बाद बस नंबर काउंट करिए कितना है, one two three four five six, यानी आंसर हो गया सिक्स। निकालने की कोई जरूरत नहीं है, जो मैंने यहाँ पे बताया वही चीज इसका डायरेक्ट सॉल्यूशन है। तो हमारा ओरिजिनल क्वेश्चन पे भी क्या उत्तर आएगा, डायरेक्ट बिल्कुल आएगा। करके देखिए, पॉइंट के बाद एक दो तीन अंक, तो answer is three. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि पीएच किस तरह से निकलता है। मैंने बेसिक मेथड भी बताया। बेसिक क्यों बताया, क्योंकि अगर कोई सवाल में ट्विस्ट किया जाए तो आप इजीली बना सकें, और ये हमारा था डायरेक्ट सॉल्यूशन। यदि कुछ बच्चे के और प्रश्न होंगे पीएच के ऊपर तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं उसका सॉल्यूशन जरूर करूंगा अगले वाले क्लास में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले अगले टॉपिक की तरफ। चलिए, इसके बाद जो चीज आप देख पा रहे हैं हमारे लिए बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। दो चीज मैं आपको बताने वाला हूं, यानी आप किसी भी तरह से इसे इग्नोर करके मत जाइए एग्जाम में, रेलवे एग्जाम हो या कोई भी एग्जाम हो, यहां से हर साल सवाल आता है, तो जरूर इसे याद करके जाइए। तो चलिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कुछ अभी आपको पदार्थ दिखेंगे और इनके पीएच मान दिखेंगे, इसे जरूर याद करके जाइए। ठीक है, मैंने कुछ सीरीज वाइज लिखा है, यानी most important to least important. ऐसा नहीं कि इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट को मैंने ऊपर में लिया है। तो चलिए देखते हैं, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है, 7.4। अब मुझे पता है कि जो सात से ज्यादा होता है वो क्षार होता है, यानी मानव रक्त जो होता है वो क्षार होता है। आप मानव रक्त को जैसे कभी कट जाता है तो मुंह में लेके ब्लड उसको जाम करने का कोशिश करते हैं, जैसे आप मुंह में डालिएगा तो उसमें क्या होगा आपको पता चलेगा यह नमकीन है, इससे भी पता चल रहा है कि मानव रक्त हमारा क्षार होता है। खैर, इसका मान आपको मैंने बताया। इसके बाद शुद्ध जल, ठीक है, कितना हो गया, यानी प्योर वाटर, इसका सेवन होता है। उसके बाद है मानव मूत्र, यानी ह्यूमन के यूरिन का पीएच क्या होता है, तो इसका रेंज 5.5 से 7.5 होता है, लेकिन आप इसे 7.5 ही याद रखिएगा, यानी हाईएस्ट वैल्यू याद रखिएगा, क्योंकि मानव मूत्र जो होता है वो क्षारीय होता है, यानी बेस होता है। इसके बाद आते हैं दूध। दूध का पीएच मान कितना होता है, 6.4, यानी ये अम्लीय होता है क्योंकि ये सात से कम होता है। और दूध में कौन सी एसिड या अम्ल होती है, लैक्टिक अम्ल होती है, ये जाके आगे पता चलेगा उसका।
उसके बाद है मानव के लार का पीएच, यानी सलाइवा का पीएच जो होता है वो होता है 7.5, हाईएस्ट वैल्यू आपको याद रखना है। उसके बाद वाइन, जो लोग शराब पीते हैं, एक अच्छे क्वालिटी के शराब में जो डुप्लीकेट वाइन नहीं होता है उसमें पीएच की जो मात्रा होती है एक्चुअली ये अम्लीय होती है, तो ये होती है 3.8, ठीक है ना। ये रेंज मैंने लिखा है, आप हाईएस्ट वैल्यू को ही याद रखें। और कुछ मैं आपको दिखाता हूं। इसके बाद जो बियर होती है उसका जो रेंज होता है वो होता है 4.5। समुद्री जल तो आपको पता है खारा होता है, यानी ये क्षार होता है, तो ये होता है 8.4। उसके बाद ये है आंत्र रस, यानी हमारे आंत में जो अम्ल पाया जाता है वो कौन सा होता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। इसे गैस्ट्रिक अम्ल के नाम से भी जानते हैं और ये भोजन को पचाने में सहायक की भूमिका निभाता है। इसका पीएच मान होता है 1.4। इसके बाद अंडा का पीएच होता है 7.8, यानी ये क्षारीय होता है। कॉफी का पीएच 5.5, नींबू का पीएच 2.4। तो ये मैंने रेस्पेक्टिवली आपको बताए कुछ पदार्थ और उसके पीएच मान। अब रह गया कि मेरे तरफ से इसमें कौन सा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक बार मैं बैक साइड ले जाके बताता हूं। इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है मानव रक्त। उसके बाद यदि आप जाते हैं शुद्ध जल तो चलिए कॉमन है, मानव मूत्र और दूध ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लस मानव लार। ये पांच बिल्कुल मत छोड़िएगा, ये पांच जो है ना अक्सर एग्जाम में रिपीट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये था पदार्थ और इसका पीएच मान। आइए बढ़ते हैं आगे। इसके बाद जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसी तरह से और एक चार्ट आपको नजर आ रहा है, इसे भी गलती से भी इग्नोर मत करिएगा, इसको एकदम अच्छे से रट के जाएं, अच्छे से याद करके जाएं, ठीक है ना। अब ये चार्ट जैसा कि आप देख पा रहे हैं, विभिन्न पदार्थ और उसमें उपस्थित अम्ल, यानी कौन सा अम्ल किसमें पाया जाता है ये इंफॉर्मेशन यहाँ पे दे रहा है। और यहाँ जितने भी आपको दिख रहे हैं सब के सब जबरदस्त इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ आप एक को भी स्किप करने की कोशिश नहीं करें। तो आइए शुरू से लेकर देखते हैं। सबसे पहला है सिट्रिक या साइट्रिक अम्ल, इंग्लिश में साइट्रिक या सिट्रिक एसिड किसमें पाया जाता है? सभी खट्टे पदार्थों में। तो क्या हो गया? नींबू और संतरा, ठीक है। उसके बाद क्या है? मेलिक एसिड यानी मेलिक अम्ल किसमें पाया जाता है? सेब में। और भी होते हैं बट मैंने वो चीज डाला है यहाँ पे जो एग्जाम पे आपको असर करेगा, एग्जाम पे आपको दिखेगा। इसके बाद है लैक्टिक अम्ल या लैक्टिक एसिड दूध में पाया जाता है। टार्टरिक एसिड किसमें पाया जाता है? तो मोस्टली आपको एग्जाम में ऑप्शन रहेगा इमली। यदि इमली नहीं दिखे तो अल्टरनेट लेके जाइए अंगूर और केला।
उसके बाद एसिटिक अम्ल, ये भी सवाल कई बार आ चुका है। एसिटिक अम्ल किसमें पाया जाता है? तो सिरका, और सिरका को ही हम लोग बोलते हैं विनेगर, जो अक्सर सभी घरों में पाया जाता है। उसके बाद है ऑक्सैलिक अम्ल, ये क्या होता है? हरी पत्तेदार सब्जियों में पाया जाता है, यानी पालक साग वगैरह कुछ ऐसे आप बोल सकते हैं। अब रह गया कि ऑक्सैलिक अम्ल जो होता है हमारे तरह, हमारे लिए एक तरह से ज्यादा हानिकारक तो नहीं है, लेकिन बहुत ज्यादा मात्रा में ले तो हानिकारक है, क्योंकि इससे जो होता है ना कैल्शियम ऑक्सलेट बनने के चांसेस होते हैं, यानी ये किडनी की जो पथरी होती है उसको भी बढ़ाता है, तो इसलिए अधिक मात्रा में ये नहीं लेना चाहिए। ठीक है, ये ऑक्सैलिक अम्ल के बारे में हुआ। टैनिक अम्ल किसमें पाया जाता है? जो हम लोग चाय पीते हैं उसमें टैनिक अम्ल होता है। उसके बाद है कैफियोटेनिक अम्ल, कॉफी में पाया जाता है, और ये तो कई बार एग्जाम पे रिपीट हो चुका है। फॉर्मिक एसिड यानी फॉर्मिक अम्ल लाल चींटी के जो डंक होते हैं, जो काटने से हमें जलन करता है, इसी के कारण करता है, क्योंकि उसमें फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है और इस एसिड की प्रवृत्ति होती है जलन वाली, इसीलिए जलन करता है। तो ये मैंने आपको एक अच्छा सा लिस्ट बताया जिसे एकदम अच्छे से याद करके आप जाइएगा। I hope कि आपको मजा आ रहा होगा पढ़ने में और आपको समझ में भी आ रहा होगा। तो चलिए कुछ और चीज देखते हैं अम्ल, क्षार और लवण के ऊपर। चलिए अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने पहले वो सेक्शन कंप्लीट किया है जो एग्जाम में देखे ही जाते हैं, जहां से प्रश्न एकदम आते हैं। अब मैं वो सेक्शन को ले रहा हूं जो उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन पढ़ना जरूरी है। तो अब हम लोग देखने वाले लास्ट कुछ सेक्शंस, अम्ल के प्रकार, यानी अम्ल कितने तरह के होते हैं। तो अम्ल दो तरह के होते हैं। सबसे पहले पहला अम्ल का नाम है प्राकृतिक अम्ल, जिसे इंग्लिश में नेचुरल एसिड कहते हैं। दूसरे प्रकार के अम्ल का नाम है खनिज अम्ल, जिसे इंग्लिश में मिनरल एसिड कहते हैं। ठीक है, आइए देखते हैं ये दोनों होता क्या है। चलिए, तो सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, नेचुरल एसिड और ऑर्गेनिक एसिड, जिसे हिंदी में प्राकृतिक या कार्बनिक अम्ल कहते हैं। तो चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं। देखिए, वैसे एसिड जिन्हें प्राकृतिक स्रोत जैसे प्लांट और एनिमल यानी पौधों या जानवरों से प्राप्त किया जाता है, उसी को हम लोग बोलते हैं प्राकृतिक। देखिए नाम से ही पता चल रहा, प्राकृतिक यानी अपने से प्राप्त होता है, कहीं से आप रिएक्शन करा के नहीं लाते हैं, अपने से जो मिले वही नेचुरल एसिड है, है ना। अब प्राकृतिक अम्ल को कार्बनिक अम्ल भी कहते हैं, ठीक है ना। अब जैसा कि हमने बहुत सारा अम्ल पढ़ा, Citric acid, acetic acid, lactic acid, tartaric, सब हम लोगों ने पढ़ा ना अभी। ये किसी न किसी में पाया जाता है और अपने पाया जाता है, आप तो लेबोरेटरी में नहीं बनाते हो, इसीलिए ये प्राकृतिक अम्ल है, क्योंकि ये अपने पाया जाता है, हम लोग बनाते नहीं है इसे, तो इसी कारण से इसे प्राकृतिक अम्ल बोलते हैं। तो ये सभी के सभी प्राकृतिक अम्ल है। अब चलते हैं आगे की ओर। इसके बाद है मिनरल एसिड, यानी हिंदी में इसे बोलते हैं खनिज अम्ल। खनिज अम्ल क्या होता है, आइए पढ़ते हैं। अम्ल जिन्हें खनिजों से तैयार किया जाता है उसे ही खनिज अम्ल कहते हैं। देखिए नाम में ही परिभाषा छुपा हुआ है, खनिज अम्ल यानी खनिज से जो अम्ल बने वही खनिज अम्ल है। एग्जाम्पल के तौर पे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो मैंने शुरू में बताया था HCl, उसके बाद है सल्फ्यूरिक अम्ल, ये भी मैंने शुरू में बताया था H2SO4, और उसके बाद है नाइट्रिक एसिड HNO3। ये सभी के सब जो है ना वो खनिज अम्ल हैं, क्योंकि इसे खनिज में प्राप्त करते हैं। अब मैंने क्या बोला, प्राकृतिक वाले तो अपने से होते हैं, लेकिन ये खनिज अम्ल जो होता है ना ये हम लोग तैयार करते हैं कुछ रिएक्शन करवा के। तो इसके लिए मैंने तीसरे लाइन में देखिए अच्छा सा पॉइंट लिखा है, मिनरल एसिड्स को यानी खनिज अम्ल को प्रयोगशाला में बनाते हैं यानी लेबोरेटरी में बनाते हैं, ये अपने से नहीं मिलता है। हरी पत्तेदार सब्जी में कोई ऐसा करके HCl नहीं मिलेगा आपको, ये बनाना पड़ता है। इसीलिए इन्हें मैन मेड या सिंथेटिक एसिड या इनऑर्गेनिक एसिड यानी अकार्बनिक एसिड भी कहा जाता है, है ना। तो कार्बनिक अम्ल को हम लोग क्या कहते हैं, प्राकृतिक अम्ल, और अकार्बनिक अम्ल को बोलते हैं खनिज अम्ल, क्योंकि ये हम लोग खुद से तैयार करते हैं। तो ये था अम्ल का दो प्रकार। चलते हैं आखिरी सेक्शन की तरफ। चलिए, तो इसके बाद देख पा रहे हैं कि स्ट्रॉन्ग और वीक एसिड क्या होता है, यानी कौन सा एसिड स्ट्रॉन्ग है, कौन सा एसिड वीक है, कैसे पता करें। तो परिभाषा ध्यान से पकड़ते हैं। सभी मिनरल एसिड, देखिए सबसे पहले सभी खनिज अम्ल को बोलेंगे स्ट्रॉन्ग या वीक एसिड। तो स्ट्रॉन्ग एसिड मतलब पहले वो खनिज अम्ल होना चाहिए। खनिज अम्ल याद है ना, यानी जो लेबोरेटरी में तैयार होता है, वो इनबिल्ट किसी में नहीं होता है। तो देखिए जितने भी नाम लिखे हैं, सल्फ्यूरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, फॉस्फोरिक अम्ल, सबका मैंने सूत्र तो लिखाया हुआ है। ये सभी लेबोरेटरी में तैयार होते हैं। इन सभी को बोला जाता है स्ट्रॉन्ग एसिड। मतलब आप ऐसा याद कर लीजिए कि अकार्बनिक अम्ल हो या नहीं तो जो लेबोरेटरी में तैयार करता है वही स्ट्रॉन्ग एसिड है, क्योंकि इसे हम लोग बना रहे हैं। अब मैंने इसमें एक एक्सेप्शन क्या लिखा है, कार्बनिक अम्ल को छोड़कर, कार्बनिक अम्ल जिसमें HCO3 आता है उसे छोड़कर जितने भी एसिड होते हैं सब के सब स्ट्रांग होते हैं जो हम लोग बना रहे हैं। रहा बात फिर वीक एसिड क्या है, तो थोड़ा कॉमन सेंस लगाइए, पता चल जाएगा। मतलब जो ऑटो इनबिल्ट होता है, सॉरी इनबिल्ट होता है, मतलब पहले से पाया जाता है। देखिए पढ़ते हैं, सभी ऑर्गेनिक एसिड यानी सभी कार्बनिक अम्ल अर्थात प्राकृतिक स्रोतों से प्राप्त जो अम्ल होते हैं वो वीक एसिड कहलाते हैं। मतलब जिसमें पहले से ही रहता जो मैंने बताया, तो ये सब हमारे एग्जाम्पल्स हैं, ये सभी को वीक एसिड कहा जाता है और जो लेबोरेटरी में बनते हैं उसे स्ट्रॉन्ग एसिड कहते हैं। तो I hope कि आपको डेफिनेशन समझ में आ गया होगा। और मोस्टली एग्जाम में यदि आ जाएंगे ना तो आपको क्या पूछा जाएगा, तो इसमें एग्जाम्पल्स पूछे जाएंगे, तो आप ऐसे करके याद कर लें, बहुत इजीली हो जाएगा। देखिए स्टूडेंट, इसमें एक सवाल और बनता है, मान के चलो आपके लिए पीएच है, एक का मैंने सपोज पीएच दो लिखा है, ये एक पदार्थ ए है, एक पदार्थ ये बी है। ध्यान से देखिएगा इस चीज को भी, एक का पीएच मैंने चार लिखा। अगर मुझसे पूछता है कि इसमें सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है तो क्या बताएंगे, देखिए बुद्धि लगाएंगे फिर। सात तो हमारा न्यूट्रल पे होता है, सात से जाएंगे छह में, सात से जाएंगे पीछे पांच में। अब बताइए इसमें ज्यादा सबसे शक्तिशाली अम्ल कौन है? जो सात से एकदम दूर रहेगा, इसका मतलब क्या हुआ, उसमें अम्लीयता का गुण सबसे ज्यादा होगा, हुआ कि नहीं? तो अकॉर्डिंग टू कॉमन सेंस, हमें कॉमन सेंस लगाना है, तो सात से छह वाले में तो अम्ल गुण हुआ, ये तो मुझे पता है, लेकिन छह से पांच वाले में ज्यादा अम्ल गुण होगा क्योंकि ये पीछे जा रहा। तो इसी के आधार पे अगर दोनों का पीएच मुझे दे दिया दो और चार, तो सात से ज्यादा दूर कौन है, चार या दो? बिल्कुल दो है, इसलिए हमारा स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा हो गया, दो हुआ, चार इसके कंपैरिजन में वीक एसिड हुआ। तो ऐसा भी सवाल आ सकता है, हो सकता है चार ए बी सी डी नाम दे दे और अरेंज करने बोले, तो आप बिल्कुल ऐसे ही बुद्धि लगाइएगा और इजीली हम लोग कर पाएंगे। चलिए आते हैं सबसे लास्ट टॉपिक पे। इसके बाद हमारे पास आखिरी है एक दो चीज और, जिसे हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, सांद्र और तनु अम्ल। इसका इंग्लिश नाम क्या है, कंसंट्रेटेड एंड डाइल्यूट एसिड, यानी concentrated acid and dilute acid. चलिए देखते हैं क्या होता है इसका मतलब।
देखिए, जलीय घोल जिसमें अम्ल के घटक का आयतन मैक्सिमम हो, अब इसको अगर नहीं समझ में आता इग्नोर करिए, आप इसको पढ़िए। देखिए वो चीज हमें करना चाहिए जो इजीली समझ में आता है। सोचना क्या है, ऐसा सोचिए कि एक ऐसा विलयन जिसमें और आप एसिड को नहीं घुला सकते हैं, वही हमारा सांद्र विलयन है, है ना। तो ये आपको बस ऐसे याद रख लेना है, कोई अगर मैक्सिमम वाला वर्ड नहीं समझ में आता तो छोड़ दीजिए, ये सबसे आसान परिभाषा है। अब जो ये वाला मैंने नीचे लिखा है, इसे आप अच्छे से याद करके जाइएगा, एग्जाम में आने के चांसेस हैं। क्या बोला है, एसिड की जो सांद्रता होती है यानी अम्ल की जो सांद्रता होती है जलीय घोल में यानी विलयन में एसिड के घटक का आयतन यानी जो एसिड की क्वांटिटी होती है उसका जो आयतन यानी वॉल्यूम होता है घटने के साथ घटती है, यानी एसिड का घटक यानी क्वांटिटी घटेगा तो आयतन भी घटेगा। और फिर मैंने क्या बोला है, एसिड के घटक का आयतन बढ़ने से भी घटती है। तो ये थोड़ा सा आपको याद कर लेना है कि कौन सा बढ़ने से कौन सा घटता है। तो कंसंट्रेटेड अम्ल का परिभाषा या एसिड का परिभाषा क्या था, जिसमें और हम लोग अम्ल नहीं घोल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं तनु अम्ल का परिभाषा। देखिए दिखाई दे रहा है कि ऐसा जलीय घोल जिसमें अम्ल के घटक का मैक्सिमम नहीं हो, मतलब इससे आप समझ पा रहे हैं ना, माने एकदम मैक्सिमम नहीं है, मतलब क्या, उसमें और अम्ल घोल सके, इसी को हम लोग डाइल्यूट एसिड कहते हैं, यानी जल मिश्रित अम्ल या तनु अम्ल कहते हैं। इसी से एक हम लोग का और हो गया कि एसिड का डाइल्यूट घोलक के आयतन बढ़ने के साथ बढ़ता है, यानी आप ऐसा बोल सकते हैं कि कोई भी अम्ल की तनु अम्ल जैसे हुआ वो कब बढ़ेगा, जब आयतन बढ़ेगा, कब घटेगा, जब आयतन घटेगा, ठीक है। बड़ा सिंपल है, तो इसे भी आप याद कर लेंगे। अब रह गया सबसे आखिरी, ये आप देख पा रहे हैं, ये हमारा सबसे लास्ट है। क्षार कितने तरह के होते हैं, दो तरह के होते हैं, जो समझने में बहुत ही आसान है। जो क्षार, सॉरी, जो पदार्थ पानी में घुलनशील होते हैं उसे क्या कहते हैं, वो तो क्षार होता ही है, लेकिन उसे क्या कहते हैं, अल्कलीज बोलते हैं, ठीक है। और पानी में जो अघुलनशील होते हैं यानी पानी में नहीं घुलता है उसे हम लोग बेस कहते हैं। तो यह है अल्कली, यह है बेस। तो ये था हमारा केमिस्ट्री का आज का अम्ल, क्षार और लवण के ऊपर डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन। I hope कि आपको समझ में आया होगा। ऐसा नहीं कि ये कंप्लीट हो गया, और भी बहुत सारे चीज सीखने बाकी है। तो आज के लिए इतना ही रहेगा। उम्मीद करते हैं सभी लोगों को आज का क्लास पसंद आया होगा। जरूर इसे अच्छे से पढ़िए, और जब जब मैं ऐसा टॉपिक लेके आता हूँ आप कॉपी लेके बैठ जाइए, कलम लेके बैठ जाइए, सारा चीज नोट करें। आपको किसी किताब पढ़ने की जरूरत नहीं होगी, एक अच्छा सा नोट आपका बन जाएगा। तो चलिए, उम्मीद करते हैं आपको बहुत मजा आया होगा।
पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, एक लाइक तो बनता है। अपने दोस्तों को बताएं, अपने फ्रेंड्स को बताएं और हमेशा मुस्कुराते रहिए, लोगों में अपने बात को फैलाइए, अच्छे गुणों को फैलाइए और मेरे वीडियोस को सब्सक्राइब जरूर करिए जो नए लोग हैं, ताकि मैं आप तक भी पहुंचूं और आप तक अपना ज्ञान को दे सकूं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you so much.